इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत अनियमित हृदे गती यानि की हृदे की धड़कन में अनियमित्ता यानि की एरिथमिया के इलाज के लिए किया जाता है. यह बाद में होने वाले हौट अटेक और स्ट्रोक को रोखने और माईग्रिन की रोख थाम में भी मदद करता है. मेटोपोल टेबलेट का उपयोग अत से किसलिए ले रहे हैं और आपकी कंडीशन कितनी गंभीर है. इसे खाली पेट या खाने के साथ लिया जा सकता है. लेकिन अधिक्तम लाब पाने के लिए इसे रोज नियमित रूप से एक ही समय पर लें. इस दवा को पूरी तरह से असर करने में कुछ हफते लग सकते हैं और आपको इसे उम्र भर भी लेना पड़ सकता है. अगर आप बहतर महसूस करने लगे हैं तो भी इसे लेते रहना जरूरी है. हाई ब्लड प्रेश वाले अधिकांश लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है. इस दवा के मुख्य साइड इफेक्ट ब्लड प्रेश का अचानक कम होना धीमी हृदय गती, सिर्दर्द, चक्कर आना और मिचली आना है. ये आमतोर पर हलके और अल्पकालिक होते हैं. इसके कारण कुछ लोगों में सांस फूलने और ब्लड प्रेश कम होने जैसी समस्याइं आ सकती हैं. साइड इफेक्ट के जोखिम को कम करने के लिए आपका डॉक्टर संभवता दवा को कम खुराक से शुरू करेगा और धीरे धीरे इसे बढ़ाएगा. अगर साइड इफेक्ट आपको परेशान करता है या नहीं जाता है तो डॉक्टर स गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए. यह दवा आपके लिए उप्यूक्त है या नहीं यह पता लगाने के लिए आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए. यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है. आपको अपना ब्लड प्रेशन नियमित रूप से चेक करना चाहिए. शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे साइड इफेक्ट बढ़ सकते हैं. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी ल